वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सतहत्तर साल के उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक पर चिंता जताई है। उन्होंने कहा है कि उनकी बिगड़ती सेहत के पीछे साजिश तो नहीं। अगर उड़ीसा में भाजपा की सरकार बनी तो हम नवीन बाबू के खराब स्वास्थ्य के कारण का पता लगाने के लिए एक कमेटी बनाएंगे। पीएम मोदी ने बुधवार अट्ठाईस मई को उड़ीसा के मयूरभंज जिले में जनसभा में कहा, पिछले एक साल में नवीन बाबू की तबीयत इतनी कैसे बिगड़ गई। सालों से उनके करीब रह रहे लोग जब मुझसे मिलते हैं करते हैं, वे बताते हैं कि नवीन बाबू अब खुद से कुछ भी नहीं कर पाते। क्या उनकी तबीयत खराब होने के पीछे कोई षड्यंत्र है? उधर सीएम पटनायक ने कहा, मैं ठीक हूं। अगर मेरी तबीयत के बारे में पीएम को इतनी चिंता है तो मुझे फोन लगाकर पूछ लेते।
आजकल नवीन बाबू के सभी शुभचिंतक बहुत चिंता में है। वो ये देखकर बहुत परेशान है कि पिछले एक साल अचानक इतनी कैसे बिगड़ गई। बरसों से नवीन बाबू के करीबी रहे लोग अब जब मुझसे मिलते हैं तो जरूर नवीन बाबू की तबीयत की चर्चा करते हैं। वो बताते हैं कि अब खुद से कुछ कर नहीं पा रहे हैं। अरसे तक नवीन बाबू के करीबी रहे लोगों का मानना है कि उनकी तबीयत बिगड़ने के पीछे कोई साजिश भी हो सकती है। सवाल ये कि नवीन बाबू की तबीयत खराब होने के पीछे क्या कोई षड्यंत्र है क्या? ये उड़ीसा के लोगों है। मैं उस लॉबी का तो हाथ नहीं है ना जो नवीन बाबू के नाम पर पर्दे के पीछे उड़ीसा में सत्ता भोग रहे हैं। इस रहस्य से है उठना चाहिए ना, पर्दा उठना चाहिए ना, इसका पर्दा उठना चाहिए, इसकी जांच आवश्यक है। इसलिए दस जून के बाद उड़ीसा में भाजपा सरकार का विजय होने के बाद हमारी सरकार उड़ीसा की भाजपा सरकार एक स्पेशल कमेटी का गठन करेगी और ये जांच करेगी कि अचानक तबीयत क्यों गिरती जा रही है, उनकी तबीयत के साथ ये क्या हो रहा है, सारे तथ्य खोज करके निकाले जाएंगे। साथियों, उड़ीसा के पास पानी है, आदिवासी क्षेत्रों से होकर पानी बहता है, सिंचाई की सुविधा नहीं मिलती। बीजेडी सरकार ने पच्चीस सालों में सिंचाई के लिए यहां कोई बड़ा काम नहीं किया।